Hello everyone, welcome to my channel. तो आज इस वीडियो में हम कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी से रिलेटेड एक अपडेट के बारे में बात करेंगे। तो आपको पता है कि हमने वीडियो में देखा था कि फॉर मतलब डायरेक्टली अगर किसी को एडमिशन लेना है तो उनके लिए एडमिशन्स ओपन हुए थे, आप चाहें तो डायरेक्ट अप्लाई कर सकते थे, बट लिंक्स आपको नहीं मिल रहे थे। तो उसी से रिलेटेड एक अपडेट है, that is जो डेट्स हैं वो एक्सटेंड कर दी गई हैं, कुछ टेक्निकल इश्यूज़ वगैरह थे। तो यहाँ लेटेस्ट न्यूज़ के सेक्शन में अगर आप देखेंगे तो सबसे पहला वाला जो न्यूज़ होगा वो इसी से रिलेटेड है। तो हम पहले उसे ओपन करते हैं या इसको रिफ़्रेश करना पड़ेगा, तो पहले हम उसको देखते हैं, उसके बाद हम जो बातें हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं रिफ़्रेश करने के बाद लेटेस्ट न्यूज़ वाले इस सेक्शन में that notice आया है रिगार्डिंग पोस्टपोनमेंट। तो इसको क्लिक करते हैं। सो इस पर क्लिक करेंगे तो ये नोटिस ओपन हो जाएगा। So due to technical problem the schedule for opening of online portal for inviting application form for PhD courses with start, okay, so now it will start with effect from for 15th of April instead of 5 of April. तो टेक्निकल इश्यूज हैं तो 5 ऑफ अप्रैल से स्टार्ट होने वाला था, फिफ्थ अप्रैल से, 5 अप्रैल से, अब फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल से स्टार्ट होगा। तो आप 15 अप्रैल के बाद अप्लाई कर पाएंगे, तभी लिंक्स ओपन होंगी, ठीक है। सो ये एक लेट छोटा सा नोटिफिकेशन था या नोटिस था। आप में से कमेंट्स भी किया था कई लोगों ने कि लिंक्स वगैरह नहीं मिल रहे, समथिंग लाइक that. तो ये है नया नोटिस, फिफ्टींथ अप्रैल, अप्रैल के बाद आप अप्लाई कीजिएगा या फिफ्टींथ अप्रैल से आप अप्लाई कर सकेंगे। तो यस, यही था ये वीडियो, यही थी ये notification. That is it for today. Thank you so much.